हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो देखिए ये मेरा बेस है बहुत ही हेवी इसके अंदर स्पीकर लगा हुआ हेवी वो भी दिखाएंगे आप लोग को ये मेरा चलता नहीं है किसी करण से देखेंगे खोलके क्या है प्रोब्लम फिलाल देखे बार का लुप पैसा है ही बहुत ही ज्यादा मजबूत है चार आद्मी चरने से कुछ नहीं होगा वैसे बेस मजबूत भी होता है ठीक है दोस्ते वीडियो के अंदर मेरा नंबर है जिसको चाहिए तो खोल कर सकते हैं इसके बाद पता चलेगा क्या है प्रोलम देखिए वीडियो पाउस कर दिये हिसक्ते इस खोलने में बहुत ही ज्यादा समय लग्या हुए तक बहुत तरहां स्कूफ के अंदर तरह ट्रुब अभी साइड करेंगे में उसके वाद जाली निकाल के दिखाएंगे आप लोग तो देखिये जाली निकाल बहुत ही अच्छा स्विक्र बात और के नहीं अभी खुल के दिखाएंगे तो फिर से वीडियो पॉज करना होगा इस खुलने के लिए पॉज करके हम इस खुल लिए अब देखिए इसको बाहर कर रहे हैं बहुत ज्यादा वोजन है इसका लगब सारे 11 किलो वजन है इसी स्पीगर का अब देखिए स्पीगर इसके तो समझ गए होंगे इस्टोडियो मास्टर का है इस्टोडियो मास्टर ब्रैंड इसका आठ ओम है मोडल नंबर देखिए यह डबलू याप आठारो असी आठ सो आर्मस पावर है इसका बहुत ही तगरा जबर्दस पंच निकलता है इदर से प्रेशर के साथ इसलिए इसका नेट लगा हुआ है प्रेशर इयर कुलिंग सिस्टम डला हुआ है इसमें इसकी घर में बहुत ही ज्यादा है टर्मिनल देखे इसका बहुत ज्यादा है भी है बलेक और रेडड़ कि इसको देखना पड़ेगा वह से बार से ठीक ही लग रहा है यहां साइद कुछ फोल्ट हां अतार कट चुका है मेरा इसी कारण यह नहीं चल रहा था देखिए इसको रिपेरिंग करना होगा सोल्टरिंग करने से साइद हो जाएगा हम देख लेंगे अगर होगा तो ठीक करने तो मिस्क्री के पास जाएगा साइद हो जाना चाहिए मेरे ख्याल को हम इसका रिपेर अपने हाथ से कर लेंगे इसलिए इसको खोले थे खोले तो वीडियो बनागे दिखा दिये आप लोग को वेस तो बहुत ठग रहा है आप सो वाड का है बहुत अच्छा बेस है अ सब्सक्राइब और चला सकते हैं बहुत ही अच्छा चलता है यह कभी प्रोब्लम नहीं आया था ऐस्ट टाइम प्रोब्लम आया है वो कड़ गया कि यह यह पास करने के लिए दिया हुआ है और यह इसकी वरका है बोड़ी बहुत ज्यादा हेगी है इसकी वरका मॉडल नमबर 8803 ठीगा भाई फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टाटाट